उस एरिया में जहां लड़ाई जगड़े होते हैं स्चोरेश को लेकर तेरा कॉंटेस्टेंट को बुला लेते हैं समान रखने की जगा नहीं देते हैं और यहां पर हमेशा कूड़ा कबाड़ा सब बाहर निकाल के पसारा पड़ा रहता है अभी आपको अच्छा लग रहा है अब यह देखना होगा इसको पुरा रेड थीम रेड और गोल्डन दिया गया है बहुत ब्राइड थीम है और यहां पर हम देखते हैं कि बैट के यह जो है तैयार वगेरा होते हैं इनके कपड़े बड़े सब यहीं पी रखे रहते हैं और हर बार स्टोरेज को लेकर इनके सबको वाश्रूम एरिया तेयार होने के लिए ड्रेसिंग एरिया दिया गया है तो यहां मुझे लगता है कि इस चीज को नया आइड ओन किया गया है तो अब इस एरिया में आई होप इस बाद जगडे ना हो लेकिन जगडे नहीं तो कॉंटेंट कहां से मिलेगा यह देख जब टास्क हो यहां पिधर आए है कुछ मिनट के लिए और आपको पता चल जाएगा कि भी टास्क शुरू हुआ है तुरन भाग के चले जाएगे राइट चली अब हम भाग के जाते बहुत सारी चीजे भी आपको दिखाना बाकी है जहां पर रोज सुभे मॉर्निंग सॉ होता है या फिर मॉर्निंग सॉंग बचता है मैं आपको लिए चलती हो जिम के एरिया में आये यह पूल एरिया जो हर साल आप देखते हैं यह देखिए हैं बिक बास की आंख इंजॉए दी इस घर की खासियत है कि इस घर के अंदर जो घर की छोटी-छोटी चीजों को भी करता है न वही इस घर में सर्वाइब कर पाता है मेरी पिछी स्मोटिंग एरिया है और जब टास की दोरां लिविंग रूम या सबब तो जाता है तब जो वाश्रूम एरियन लोगों को दिया जाता है वो स्पेज रहे है यहाँ पर निजाला गया है इस पूल है अला कि अखो की शेप से बनाए गया और बिग बॉस की आंक सीधा इसके उपर ही है इसके आगे पीछे इस बाट बैठने के लिए सिटिंग अरिजमेंट काफी अच्छे की गया है कि आप बैठ कर जो है अराम से इवनिंग को इंजॉई कर सकते हैं राइट यहाँ पर हर साल आप ए 606 लोग बैठ के खावा सके उस तरीकी का स्पेस है पर वो स्पेस का एक्सेस दम वाले एरिया में जो रह रहे हैं उन लोगों के लिए है क्योंकि मुझे बाहर से किसी तरह का कोई गेट नजर नहीं आ रहा है